नमस्कार, अभी हम वासिंद में हैं जहां पर Kisan Long March जो नासिक से शुरू हुआ था, जो मुंबई की तरफ जा रहा है, उसका एक पड़ाव आया है जहां किसान रुके हैं। और इस Kisan Long March में क्योंकि सरकार ने कल इनसे कुछ वादे किए हैं और इस वा-, सर, पिछली बार भी सरकार के वादे पे लोग वापस चले गए थे, लेकिन सरकार ने वादा पूरा नहीं किया था, लेकिन इसलिए, इसलिए ये लोग यहाँ पे रुके हैं। जब तक सरकार इसको इम्प्लीमेंट नहीं करेगी ये लोग वापस नहीं जाएंगे। और इस किस-, Kisan Long March के जो लीडरशिप में सबसे मेन प्रमुख व्यक्ति हैं उसमें है जेपी गावित साहब, ये हमारे साथ हैं। इनसे बात करके समझने की कोशिश करते हैं जो ये मार्च अभी आगे का रास्ता क्या है और पी-, अभी किस तरह से लोग यहाँ तक पहुँचे हैं।
हमारा ये लॉन्ग मार्च 12 मार्च से शुरू हुआ दिंडोरी गांव से, तालुके से, और यहाँ तक हम आज छः छठा दिन है, यहाँ तक आए हैं। आज कल हमें मुख्यमंत्री ने और सरकार ने बुलाया था बातचीत के लिए। हम हमारा शिष्टमंडल वहाँ पहुँचा, बातचीत की और कोई बहुत सारे सवाल जो है उसके ऊपर सविस्तर चर्चा भी हुई। कोई सवाल उसने मान्य किए और कोई सवाल पे चर्चा करने के लिए अवधि मांगी, तो हमने आ, उनको बोला कि ये जो आपने मांगे मान्य की है, ये अमल में आने के लिए आने के लिए आपने टाइम बाउंड प्रोग्राम देना चाहिए और जल्दी से जल्दी देना चाहिए। ये तुम्हारे गवर्नमेंट के तरफ से हमारे गांव के लेवल में इसकी अमल बजावनी शुरू होगी, तब हम यहाँ से वापस निकलेंगे, अन्यथा ये आठ दिन के पहले, आठ दिन के बाद हम राह देखेंगे और उस उसके बाद इथे ना उसके बाद हम वापस बम्बई चले जाएंगे और गवर्नमेंट के पास ये मांगे जब तक वहाँ इम्प्लीमेंट हो नहीं होती तब तक हम चल यहाँ बम्बई में से हम हले हटेंगे नहीं। और इसका तकलीफ तो आज यहाँ हमें हुआ, लेकिन उधर गए तो बम्बई लोग बम्बई के लोगों को होगा। तो ये सब गंभीरता गवर्नमेंट ने सोचनी चाहिए और ये अमल करने का तत्काल अशा प्रकारचा निर्णय वो लेना चाहिए। तो मैं समझता हूँ गवर्नमेंट और अवश्य इसके ऊपर सो, सोचेंगे और आगे के अमल बजावनी के आदेश संबंधित अधिकारियों को देंगे, ये हमारी अपेक्षा है।
जैसे आप लोगों ने बोला है जब तक वो तालुका पे एसडीएम तक ऑर्डर नहीं पहुंचेगा लागू करने का, तब तक आप लोग नहीं जाएंगे। लेकिन पहले सरकार आज पटल पर रखने जा रही है और पटल पर रख देती है तो क्या उसके बाद आप लोग वापस हो जाएंगे?
मैंने पहले ही बताया है, कल ही बताया है, पटल पर रखने के बाद ये ऑटोमेटिक अमल शुरू होता है। ये हमने पिछले दो बार जो लॉन्ग मार्च लाया था उस समय उसने आश्वासन दिए, पटल पर रखे, लेकिन उसकी पूरी नीचे तक अमल बजावनी नहीं हुई। तो इसलिए हमने अभी तय किया है इन लोगों का यही मुकाम रहेगा, जब तक उधर अमल बजावनी नहीं होती तब तक ये यहाँ से हटेंगे नहीं। और हमने सोमवार तक की मोहलत दी है, सोमवार के पहले अमल बजावनी के आदेश नीचे जाते नहीं और अमल बजावनी शुरू नहीं होती तब तक हम यहाँ बैठेंगे। सोमवार के बाद हमें लगा कि ये कोई अमल करने वाले नहीं है तो सोमवार के बाद हम यहाँ से उठ के बम्बई की ओर चल पड़ेंगे।
जी, जैसे हम लोग कल भी यहाँ रुके थे और देखा रात में बारिश हुई और उससे पहले भी एक दिन बारिश हुई थी और धूप जिस तरह से है, वैसे हम किसान किस तरह से यहाँ पहुँचे हैं और कितनी तकलीफ़ें हुई हैं, उसके साथ साथ आप उसके बारे में बता सकें दर्शकों को।
किसान तो उधर अपने गांव में गांव में भी तकलीफ में है और इधर ये लॉन्ग मार्च निकाला तो लॉन्ग मार्च में चलते समय भी उसको तकलीफ लगी, ऊपर से धूप, नीचे से ये टार रोड, और इसमें बहुत सारा लोगों को तकलीफ हुई है। बहुत सारे लोग बीमार भी पड़े हैं। उनको जब हमने दवाखाने में एडमिट किया, उसको ट्रीटमेंट दी, वो थोड़ा अच्छा हुआ तो घर जाने के बजाय वो भी चल पड़ा हमारे साथ। कोई यहाँ से रिटर्न जाने की भाषा नहीं करता, ऊपर वापस फिर से गांव की तरफ का जो लोग हमने हमारे ज़मीन धारक है वो लोग अभी थोड़े थोड़े करके आ रहे हैं। उसमें ये रामदास भाई है, ये पहला नहीं था, ये अभी दिखा, ये कल या परसों आया होगा, बराबर ना। तो हमें जो लोग हैं वो धीरे धीरे यहाँ जमना शुरू कर दिया है, यहाँ एकत्र आएंगे आएंगे और जब हमें लगेगा कि यहाँ काम होने वाला नहीं है तो हम बम्बई की ओर चल पड़ेंगे।
यानी कि आप कह रहे हैं जो किसान पहले नहीं आया था वो किसान भी इस मार्च से अब जुड़ता जा रहा है।
हाँ, धीरे धीरे ये तादाद बढ़ती जा रही है। जो घर में है वो भी आता है, क्योंकि उसका भी सवाल यही है।
जैसे आप लोग वन अधिकार अधिनियम को लेकर 2018 में मार्च किए, उसमें बहुत सारा सरकार ने मांगा भी, लेकिन अभी पूरा नहीं हुआ। तो ये वन अधिकार अधिनियम क्या है, हमारे दर्शकों को आसान भाषा समझाइए और कितना इंपॉर्टेंट है इन किसानों के लिए जो लॉन्ग मार्च में शामिल है।
वो वन हक का कायदा जो है वो हमारे ये जो ज़मीन है वो हमारे गांव के शिवार में है, गांव के टेरिटरी में है, और वो पहले से ही हम उसके ऊपर ये खेती करते आए, कल्टीवेट करते आए। वो उसका फॉरेस्ट के हाथ में ताबा था, मालकी हक का जो बोलते हैं उसके राइट्स थे वो फॉरेस्ट के हाथ में थे। और ये आदमी वहाँ खेती करके अपना गुजरान करता था। लेकिन ये मांग हमने उठाई पूरे महाराष्ट्र में, देश में। हमने कि, kisaan sabha और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पक्ष के ओर से बहुत सारे लड़े हमने खड़े किए। और जब 2005 में मनमोहन सिंह की सरकार आई तो उसमें हमारे सीपीएम के सिक्सटी टू एमपी थे और उनका सहारा लेके ये सरकार बना था। उस समय ये कायदा पार्लियामेंट में रखा गया। हमारे वृंदा कारत कारत ने ये कायदे के कमेटी में काम किया है और वहाँ रखने के बाद वो पास हो गया। 2005 में आ, पास हुआ का, कानून अभी तक लागू नहीं हुआ है। लोगों को पट्टे मिले लेकिन पूरे से नहीं है। लोगों को सात बारह मिला लेकिन वो गलत मिला है। तो ये सारी मांगे आदिवासी लोगों की, वन ज़मीन धारक की, वो पूरी होनी चाहिए। ये करके हम यहाँ आए हैं और कल की चर्चा पॉजिटिव हुई है, उसकी अमल बजावनी अभी बाकी है। वो अमल बजावनी होने के लिए आ, सरकार को मोहलत दी है। सोमवार तक सरकार ने आदेश नीचे तक पारित करना चाहिए। यदि आदेश नहीं गए तो हम यहाँ से बम्बई की ओर चल पड़ेंगे और बम्बई के जाके गवर्नमेंट के साथ, गवर्नमेंट के पास बैठ के ये सब आदेश नीचे तालुका लेवल पे जब तक शुरू नहीं होते तब तक हम बम्बई से भी हालेंगे नहीं।
इसके अलावा और क्या-क्या मांगे हैं जो प्रमुखता से किसानों के लिए आप लोग उठा रहे हैं इसमें?
ये हमारे प्रधानमंत्री आवास योजना ये गरीब लोगों को थोड़ा आधार देने वाली है, तो उसका जो अमाउंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का ये एक लाख पंद्रह हज़ार और स्टेट गवर्नमेंट का रोज़गार हमी में का शेयर ये पच्चीस हज़ार है। दोनों मिलके एक लाख चौबीस चालीस हज़ार। उसमें अच्छा घर बनाना कोई अच्छी बात
उससे कोई दिक्कत नहीं, आप बोलिए।
तो हमने मांग की है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो निर्णय है तो सेंट्रल गवर्नमेंट करेंगे, लेकिन महाराष्ट्र के पास रोज़गार हमी के लिए बहुत सारी रकम पड़ी है, वो रकम और बढ़ा के ये घरकुल में डाली है और ज़्यादा से ज़्यादा घरकुल की रकम बढ़ाई है, दो लाख तक का ये बढ़ बढ़ा सकते हैं। तो गवर्नमेंट ने सोचा, मुझे गवर्नमेंट ने हमें बोला कि हम ज़्यादा से ज़्यादा रकम बढ़ाएंगे, ऐसा आश्वासन दिया है। उसी के साथ ये आंगनवाड़ी कर्मचारी और पारा अपने डाटा ऑपरेटर, ये बहुत सारे लोग हैं, उनका जो मानधन मिलता है वो बढ़ाना चाहिए। इसी के मांग के मांग के मांग पे भी गवर्नमेंट ने हमें सकारात्मक प्रतिक्रिया दी है। तो ये अभी विधानमंडल के पटल पर रखने वाले हैं, फ्लोर पर रखने वाले हैं। तो क्या रखते हैं ये देखने के लिए हम अभी विधानमंडल में जाने वाले हैं और वहाँ पटल पर रखने के पहले वो देखकर कोई दुरुस्ती करना हो तो हम सुझाएंगे मुख्यमंत्री या डिप्टी मुख्य मुख्य अपने उप मुख्यमंत्री को, तो इसीलिए हमें जाना पड़ेगा उधर।
अच्छा, आखिरी में एक सवाल, इस तरह के लॉन्ग मार्च को तैयार लाने में, यहाँ तक लाने के लिए जो kisaan sabha यूनियन है, बाकी यूनियन, कितनी किस तरह से आप लोग तैयारी करते हो, कितनी मेहनत आप लोगों को लगती है, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
ये लोग तो हमारे ऊपर पहले से ही विश्वास रखते हैं। हमने आदेश दिया, हमने लोगों को ये सुझाया कि अपना सवाल है, हर आदमी ने, हर काश्तकार ने, हर किसानों ने इस सवाल का हल निकालने के लिए खुद इसमें शरीक होना चाहिए। इसीलिए औरत हो या पुरुष हो, ये सभी लोग निकले हैं और इसकी तैयारी हमने आठ दिन में की है। आठ दिन में की है, कोई इसमें कोई ऐसा नहीं है कि उसको हमने कोई मदद की है और मदद के बाद ये हमारे साथ आया, ऐसा कोई आ, किसान नहीं है। ये खुद का खाके और पैदल चलते अपने अपने हिम्मत से यहाँ तक आया है। तो हमें लगता है ये अपने खुद को खुद को खुद पर भरोसा रख के जब तक यहाँ आया है तो ये हटने वाला नहीं है। ये अपनी मांगे वो हमारी पूरी होने के बाद ही ये वापस लौटेगा, ये हमारा विश्वास है। उनकी भी यही मांग है और इसी मांग के साथ ये लोग इधर बैठे हैं, बराबर है कि नहीं?
अच्छा, जैसे आप पाँच अप्रैल को भी दिल्ली में भी एक बड़ा मार्च है, किसानों kisaan sabha कर रही है, तो उसको लेके, उस मार्च को लेके कैसी तैयारी है? क्योंकि ये मार्च तो आप maharashtra लेवल पे और देश भर के किसानों की मांग है, उसमें कैसी तैयारी है maharashtra के किसानों की और आप लोगों की क्या तैयारी है उसके
इधर तैयारी है ना हमारे, हमने कोई रेल के वो जो बोगी है वो भी बुक करके रखी है किसानों ने और वो वहाँ जाने वाले हैं।
शुक्रिया। ये थे जेपी गावित साहब जिनको आपने सुना, ये बता रहे हैं, ये बता रहे हैं जिस तरीके से मार्च की तैयारी हुई और ये आठ दिन के अंदर केवल ये पूरा मोर्चा लेके लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। इसके अलावा यहाँ पे ये इनका कहना है सरकारी आदेश पर ये लॉन्ग मार्च इस बार ख़त्म नहीं होगा, जब तक इनके लोग ज़मीन से नहीं बताएंगे जो इनकी मांगें पूरी हो रही हैं तब तक ये लोग यहाँ से आगे वापस जाने वाले नहीं हैं और जब तक इस बार ज़मीन पर आदेश लागू नहीं होगा तब तक ये लोग नहीं जाएंगे। अभी के लिए बस इतना ही, देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। धन्यवाद।